आपने कहा चीनी सैनिक भारत की सेना को पीट रहे हैं। हमें 23 जून 2022 को गलवान के मुद्दे पर राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि क्या चीन ने भारतीय जमीन पर कब्जा किया है, जबकि चीन के कब्जा करने को रोका गया, तो यह आपने ट्वीट किया। और सबसे तो रोचक, 6 अक्टूबर 2016 को राहुल गांधी ने क्या कहा था? surgical strike पर कहा था कि उनकी वीरता को खून की दलाली बताया था राहुल गांधी ने, याद होगा। आज याद करना जरूरी है देश को कि जब surgical strike के आलोक में बहुत प्रशंसा हो रही थी तो खून की दलाली बताई गई थी। और ये सिर्फ यही बात नहीं है, वो तो जेएनयू भी गए थे जहां टुकड़े टुकड़े गैंग खड़े थे, उनको नैतिक समर्थन दिया था। पता नहीं आपको याद है कि नहीं कि जब एक अमेरिकन एम्बेसडर आए थे, उनसे बातचीत में उन्होंने क्या कहा था कि Hindu terrorism is more lethal than other terrorism, ये तो उन्होंने कहा था। अभी मैं खाली उन्हीं की बात का विरोध कर रहा हूं, उल्लेख कर रहा हूं, और बाकी जो उनके महान नेता लोग साथ चलते हैं, तो मैं digvijay सिंह के पूरे मामले को रिकॉर्ड के लिए आज रिकॉर्ड पर ला ही देता हूं। Zakir Naik epitome of peace कहा था, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीस। ओसामा जी तो जब हुई बात अपनी जगह पर है। बाटला हाउस के कांड में मारे गए थे तो यही digvijay सिंह जो हैं आजमगढ़ तक चले गए और आतंकवादियों के परिवार से मिले और उस पर सवाल खड़ा किया था। और जबकि बहादुर दिल्ली पुलिस के इंस्पेक्टर मोहन शर्मा को मनमोहन सिंह की सरकार अशोक चक्र दे रही थी। और surgical strike पर कोई उनका नया सवाल नहीं है, बहुत पुराने सवाल है। जो उनके नेता चिदम्बरम साहब हैं, रोज आर्टिकल लिखते हैं, उन्होंने क्या कहा था कि कश्मीर के लोग स्वायत्तता का मतलब आजादी नहीं मांगते, आजादी का मतलब स्वायत्तता मांगते, आजादी नहीं मांगते। ये कब की बात है? 28 अक्टूबर 2017 को। तो अब बाकी मनीशंकर अय्यर और बाकी लोग क्या-क्या बोलते रहे मैं उसको अभी आपके सामने नहीं प्रस्तुत करूंगा। इतना जरूर है, अब इनके एक और वकील साहब हैं सलमान खुर्शीद, हम्म, उन्होंने एक किताब लिखी थी ना, सनराइज ओवर अयोध्या, उसमें क्या लिखा था?
कि हिंदुत्व के ऐसे वर्जन को बढ़ाया जा रहा है जैसा बोको हराम है, याद होगा ना आपको। और ये सब पर Congress का क्या कहना है, उनका निजी विचार है। बाकी सेना के बड़े बड़े जनरल्स की का अपमान किया गया, आप सभी जानते हैं। तो ये निजी निजी विचार की सीमा क्या होगी? राहुल गांधी, सवाल आपके नेताओं के निजी विचार का नहीं है, सवाल है आज के Congress के नेताओं की ट्रेनिंग क्या है, सवाल है आज के नेताओं का सेना के प्रति सम्मान का स्तर क्या है, यह सवाल है। आज आतंकवाद एक बड़ी चुनौती है। आज सेना के हमारे जवान हिम्मत से, क्या पाकिस्तान का बॉर्डर हो या बाकी हो या चीन की सीमाएँ हो, खड़े हैं देश की सुरक्षा के लिए। तो क्या हम सम्मान के शब्द नहीं बोल सकते? यह बहुत ही गंभीर जो और उनकी किताब में क्या-क्या खिलाफ में लिखा हुआ है, और जब भी ये फंसते हैं तो बस एक ही शब्द, it is their personal view, it is their personal view. इसलिए फिर बात ही है वहीं पर, इतना आपको समय क्यों लगा सफाई देने में? Rahul Gandhi ji, why it took so many years for you to publicly state that you respect your institution of armed forces? तो आप ये भी कह देते कि जो हमने पहले बोला है उसके लिए I am sorry, तो गलत था। तो इसलिए मैंने आज आपके डेट वाइज जो आपने बोला है उसको हमने याद दिलाया। इसलिए राहुल जी, आपकी सफाई कुछ जम नहीं रही है। आज मुझे बताएगा वो प्रेस करेंगे, तो आज मैंने उनकी प्रेस को बड़ी ईमानदारी से सुना, तो जितना मैंने उनके प्रेस को सुना उतने ही मेरे में सवाल उठने लगे। फिर लगा कि नहीं, इस विषय पर एक बार पार्टी के राष्ट्रीय मंच से अपनी बात कहनी चाहिए। मित्रों, हमारा बहुत साफ साफ कहना है, Congress पार्टी आतंकवाद के ऊपर अपने रुख को स्पष्ट करे। Congress पार्टी देश के सुरक्षा के नाम पर अपने रुख को स्पष्ट करे। आज सेना के बड़े बड़े अफसर, जिसमें बहुत लोग उनके कुछ स्पेशल सेल्स के हेड भी रहे हैं, वो भी सवाल खड़े कर रहे हैं ना कि हमें सेना के इंस्टीट्यूशनल रिस्पेक्ट को कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही बोलते हैं वो कि भारत की सेना भारत का एक बहुत बड़ा एसेट है और हमें भारत की सेना की परंपरा, उसकी वीरता, उसके बलिदान पर बहुत गर्व है और हमें राजनीति से ऊपर उठकर उसको रखना चाहिए।
मित्रों, समाप्त करने के पहले मुझे एक बात और कहनी है। मैंने जनाब Jairam Ramesh का वीडियो आज कई बार देखा और आपने भी देखा होगा। वो सवाल करने से रोक रहे थे फिजिकली, और digvijay singh उतने ही उत्साहित थे बोलने के लिए। हमारे ऊपर तो बहुत आरोप लगाते हैं आप कि बीजेपी अलोकतांत्रिक है, बीजेपी ये करती है वो करती है, और हमारे प्रधानमंत्री पर तो क्या-क्या किस तरह के घटिया बातें कही जाती हैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ये आप क्या कर रहे थे? कम से कम भाजपा के लोग सवाल पूछने से रोकते नहीं है। सवाल आप पूछते हैं, पूछिए। लेकिन आज जो उनका आचरण हुआ तो उनको मालूम है कि जवाब नहीं है, उनको मालूम है कि Congress पार्टी का रुख स्पष्ट नहीं है, इसलिए समस्या होती है। इसलिए फिर वहीं से कहूंगा जहां से शुरू किया, राहुल गांधी जी हजारों किलोमीटर चलने के बाद भी आप digvijay singh को सेना का सम्मान करने के बारे में क्यों नहीं सिखा सके, वो भी कश्मीर के अंदर? इससे बड़े शर्म की बात हो नहीं सकती। That's all from my side friends, open to questions.
और चोरी चोरी चुपके चुपके बयान दिए जा रहे हैं।
हाँ
चोरी चोरी चुपके चुपके बयान।
हाँ, ठीक कहा संजय जी ने कि चोरी चोरी चुपके चुपके बयान चलते हैं, ट्वीट चलते हैं, हाँ, फ्री फॉर ऑल चलता है।
Devendra Parashar, India TV.
Sir, Rahul Gandhi ने इसके अलावा ये कहा है कि कश्मीरी पंडितों का वहाँ के एलजी अपमान कर रहे हैं, उन्हें भिख जैसे शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है, वहाँ बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है, वहाँ का माहौल बहुत खराब हो गया है। इसे कैसे देखते हैं जम्मू कश्मीर?
यह बहुत ही गैर जिम्मेदाराना वक्तव्य है। कश्मीर एक बहुत ही संवेदनशील प्रदेश रहा है और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में जो विकास के काम किए गए और धारा 370 के बाद कश्मीर पूरा भारत के मुख्य धारा में शामिल हो रहे हैं वहां के लोग। राहुल गांधी, आप जो सवाल कर रहे हैं तो मेरा जवाब आपको यह है, आज कश्मीर में स्टार्टअप आ रहा है कि नहीं? आज कश्मीर में एम्स बन रहा है कि नहीं? आज कश्मीर के बच्चे आईएएस आईपीएस बन रहे हैं कि नहीं? आज कश्मीर में के बच्चे क्रिकेट खेलने का नया अवसर मिल रहा है कि नहीं? ये क्या बात आप करते हैं? आज कश्मीर में टूरिस्ट जाने की संख्या 10 गुनी 20 गुनी बढ़ी है कि नहीं बढ़ी है? आप देखिए, रोज टीवी पे देखते हैं हम लोग, तो जो कश्मीर में पर्यटन वहां के रोजगार का सबसे बड़ा मार्ग रहा है, उसमें कितनी बढ़ोतरी हुई है। तो मैंने पहले भी कहा है देवेंद्र बाबू, होमवर्क करना राहुल जी की फितरत नहीं है, तो आज भी लोगों ने नहीं बताया उनको। हां, लेकिन उपराज्यपाल को लेकर और जिस तरह की टिप्पणियां की जा रही हैं वो बहुत ही शर्मनाक, they are irresponsible. तो बार बार प्रधानमंत्री गृह मंत्री ने विशेष रूप से कहा है कि चुनाव होंगे वहां पर।